ये एक नई सुबह है, ये एक नया दिन है और नए दिन के साथ एक नया टास्क आता है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने के लिए इस इक्वेशन को अपनी स्क्रीन पर देखिए। ये है standard a x squared plus b x plus c is equals to zero form में, जिस पर हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में रोशनी डाली थी। ना सिर्फ ये बल्कि ये प्रॉमिस भी किया था कि हम आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना सिखाएंगे। वेल, हम इस प्रॉमिस को फुलफिल करने आए हैं। तो सेम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के मल्टीपल वेज हैं, लेकिन चीजों को सिंपल रखने के लिए हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे दो मेथड्स को शुरू में। इन्हें कहते हैं फैक्टराइजेशन और कंप्लीटिंग स्क्वायर टेक्निक। क्यों ना हम पहले फैक्टराइजेशन मेथड को डिस्कस करें। हमेशा इजी से स्टार्ट करना बेहतर होता है और फिर मुश्किल शुरू करेंगे। तो क्या आप बता सकते हैं कि 18 के क्या फैक्टर्स हैं? यस, यस एंड यस। आपने इन्हें आइडेंटिफाई कर लिया है क्वाइट फ्लॉलेसली। इन फैक्टर्स का स्पेसिफिक पेयर्स का प्रोडक्ट आता है यहां पर 18 इंडीड। तो मुझे बताएं, अगर हम नंबर्स को फैक्टराइज कर सकते हैं तो क्या अलजेब्रिक टर्म्स को फैक्टराइज नहीं कर सकते? श्योर हम कर सकते हैं और बहुत ही इजीली। कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूं। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म को कंसीडर करें, जहां r और s को दो नंबर्स लें जिनको एक साथ मल्टीप्लाई करवाने पर जिसका आंसर आएगा इक्वल उस प्रोडक्ट के जो कि कोफिशिएंट a और c कांस्टेंट का है। और जब हम ऐड करते हैं r और s तो हमें रिजल्ट में मिलेगी मिडिल टर्म कोफिशिएंट b। तो अगर आप इस बारे में सोचें, हम b को दो फैक्टर्स का सम लिख सकते हैं, यानी r और s का, जो हमें पूरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फैक्टराइजेशन तक ले जाता है। इन सबको एक्शन में देखना चाहते हैं? मैंने कुछ ऐसे ही सोचा। अब आगे बढ़ें और इक्वेशन को सॉल्व करना स्टार्ट करें, जैसे कि ये। पहली चीज पहले हम ये कैसे मालूम कर सकते हैं कि ये एक इक्वेशन है? वेल, ये पता चलता है इक्वल्स टू साइन से। मोर ओवर हाईएस्ट पावर 2 से ये क्लियर होता है कि ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक है। ये इसकी लेफ्ट हैंड साइड है और ये इसकी राइट हैंड साइड है। हम इसे नाम देंगे इक्वेशन 1। तो हम इसको पहले लाएंगे स्टैंडर्ड फॉर्म में। हम शिफ्ट करेंगे x plus twenty left hand side पर और 0 को वहीं छोड़ देंगे। फिर ऐड करेंगे नेगेटिव x नेगेटिव 6x में।
ग्रेट, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन अब सक्सेसफुली कन्वर्ट हो गई है स्टैंडर्ड फॉर्म में। इसे कहेंगे इक्वेशन 2। और अब कंपेयर करेंगे। अगर हम इसको इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ रखें, यानी a x squared plus b x plus c equals to zero, तो हम देख सकते हैं कि यहाँ a 3 होगा, a नेगेटिव 7 है और c नेगेटिव 20 है। हम हमेशा कंसीडर करेंगे कोफिशिएंट्स और कांस्टेंट को उनके साइंस के साथ, चाहे कुछ भी हो जाए। तो हमने अभी सीखा कि r into s is equal to a into c, जो कि 3 मल्टीप्लाई बाय नेगेटिव 20 है, जिससे हमें मिलेगा नेगेटिव 60। और इंडिविजुअल वैल्यूज को हासिल करने के लिए r और s की हमें नेगेटिव 60 को दो ऐसे फैक्टर्स फिगर आउट करने होंगे जिसका टोटल होना चाहिए नेगेटिव 7, यानी b की वैल्यू। और अगर आप ऑब्जर्व करें, आप कह सकते हैं कि नेगेटिव 12 और पॉजिटिव 5 ये वो रिक्वायर्ड फैक्टर्स हैं नेगेटिव 60 के, जिसे ऐड करने पर रिजल्ट आएगा नेगेटिव 7। तो इसका मतलब है कि हम नेगेटिव 7 को लिख सकते हैं माइनस ट्वेल्व प्लस 5 साथ में सेम वेरिएबल x के। यहां से ऐसा है जैसे पार्क में वॉक करना। हम लेंगे कॉमन टर्म से 3x squared minus twelve x से और फिर प्लस 5x माइनस 20 से फैक्टराइज करेंगे ऐसे 3x into x minus 4 plus 5 into x minus 4। Right off the bat आप नोटिस करेंगे कि दोनों टर्म्स में x माइनस 4 कॉमन है। अगर हम इसे बाहर निकालें तो ये ऑटोमेटिकली बना देगा 3x प्लस 5 एक और फैक्टर। अब हमें ये करना है कि इक्वेट करेंगे x minus 4 3x plus 5 को 0 से। यहाँ फर्स्ट में हम शिफ्ट करेंगे नेगेटिव 4 को राइट हैंड साइड पर x को आइसोलेट करने के लिए, और यहाँ दूसरे में हम पॉजिटिव 5 को शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड पर, और फिर इस 3 को भी शिफ्ट करें x को आइसोलेट करने के लिए। हमारे पास x की दो वैल्यूज हैं, 4 और नेगेटिव 5 अपॉन 3। लास्टली, जबकि ये दोनों गिवन इक्वेशन का सॉल्यूशन है, हम इन्हें नोट करेंगे। हम इनको x के सॉल्यूशन सेट में इस तरह से नोट करेंगे, कर्ली ब्रैकेट्स में। अब ये एक एग्जाम्पल थी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बहुत सारी एग्जाम्पल्स में से जिसे हमने देखा। मेरे पास बहुत सी और इक्वेशंस भी हैं जिन्हें हम पढ़ेंगे, जैसे कि ये। दैट्स राइट। मजीद जानने के लिए हमारी नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए।